साईं बाबा उर्फ चांद मियाँ के ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी, जिससे मुझे ऐसा प्रतीत हुआ कि कई लोगों की आस्था को ठेस पहुंची। मेरा उद्देश्य किसी की आस्था को ठेस पहुंचाना नहीं था, जबकि मेरा उद्देश्य सनातन धर्म जो अनुमति देता है उसे आपको बताना था। सनातन धर्म ये सत्य है कि साईं बाबा की पूजन की अनुमति नहीं दे सकता। इसके अपने अपने कारण हैं, जो मैं आपके कमेंट को देख करके जो मैं समझ पाया उनमें से कुछ कारणों को मैं आपको बताता हूँ। कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि उनको एक श्रेष्ठ गुरु की संज्ञा दे करके हम भगवान तुल्य मान करके पूजते हैं। सनातन धर्म कहता है कि गुरु की पूजा कभी भी ईश्वर के स्थान पर रख करके नहीं की जाती है। हाँ, ईश्वर तक पहुंचने के मार्ग में गुरु की आज्ञा लेकर के ईश्वर तक पहुंचा जाता है। तो इसलिए गुरु को ईश्वर के स्थान से अलग पितृ के स्थान पर रख करके वहां पर आप प्रणाम कर सकते हैं जिन्होंने अपना देहा त्याग कर दिया है, और फिर आप ईश्वर को पूज सकते हैं। फिर लोगों ने कहा कि साईं बाबा के स्थान पर वहाँ पर राम कीर्तन इत्यादि सब कुछ होते हैं। ये आवश्यक है कि राम कीर्तन इत्यादि ये सभी के, क्योंकि राम जी पूर्वज हैं और राम जी सभी के लिए भगवान हैं और भगवान के कीर्तन और भजन हर जगह होना चाहिए। ये किसी भी धर्म संप्रदाय से विशेष कारण नहीं रखता या विशेष ताल्लुक नहीं रखता। आप यदि ये भी देखें कि जिन लोगों की आस्था है साईं बाबा के ऊपर वो लोग जाएं, क्योंकि आप देखते हैं कि सनातन धर्म में रहते हुए भी व्यक्ति अलग-अलग धर्म की चीज़ों को निभाते हैं। कोई चादर चढ़ाते हैं, कोई कैंडल जलाते हैं, तो इसके लिए कोई मना नहीं कर सकता। लेकिन सनातन धर्म किन चीज़ों की अनुमति देता है, अपने धर्म को निष्ठापूर्वक पालन करने के लिए उन बातों को बताना मेरा उद्देश्य है। तो आपको जहां आस्था मिलती है आप वो कार्य करें, लेकिन उस कार्य को ये ना बता दें कि आप जो कर रहे हैं वही धर्म है या वही सत्य है। अब लोगों ने ये भी बोला कि कई सारे गुरुओं की समाधि की पूजा होती है। अब देखिए, समाधि और मृत्यु में बहुत बड़ा भेद है। इस भेद को आप समझेंगे जब आप योग शास्त्र या वेद पढ़ेंगे, चाहे आप महाभारत या भगवत ही पढ़ लेंगे, तब आपको ये भेद पता लग जाएगा। समाधि में व्यक्ति जागृत होता है, मृत्यु के बाद व्यक्ति जागृत नहीं होता, वो प्रेत योनि में और अन्य अन्य योनियों में चला जाता है। इसी कारण से सनातन धर्म में साईं बाबा को पूजने की अनुमति नहीं दी जा सकती, क्योंकि भूत पूजन का दोष लग जाता है। आप इस बात को समझिए और इनको आप निष्ठापूर्वक यदि आप प्रणाम करते हैं या फिर आप अगर एक तरीके से इनके प्रति आस्था रखते हैं, आप अपनी आस्था को रख सकते हैं, लेकिन उसे सनातन धर्म की पूजा पद्धति में शामिल मत कर दीजिए, क्योंकि ये दोनों भिन्न हैं। इस वीडियो को शेयर करके सभी को ये बात बताइए। साथ ही मुझसे, मुझे, मुझसे यदि आप ज्योतिष सलाह चाहते हैं, प्रोफाइल बायो में लिंक है, फॉर्म भरकर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।